हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हम घर में पॉपकॉर्न कैसे रेडी करते हैं। आई होप आप सभी बोलेंगे कि हम एक्टो पॉपकॉर्न का पैकेट ले आएँगे और घर पे उसे दो मिनट में बना लेंगे। पर एक्टो पॉपकॉर्न लाए बिना भी मैं आपको पॉपकॉर्न वो भी मार्केट जैसे लाकर दिखा सकती हूँ और वो भी घर ही पे बनाए जा सकते हैं। तो देखिए, पर हम घर में कैसे पॉपकॉर्न बनाएँगे वो भी मार्केट जैसे, तो आइए आपको बताते हैं आज। पर उसके पहले मेरा चैनल अगर अभी तक subscribe नहीं किया है तो उसे subscribe कर दीजिए और वीडियो अगर पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बनाते हैं पॉपकॉर्न। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है। आप किसी भी तरीके का कुकर या कढ़ाई भी ले सकते हैं, बस याद रखिएगा कि वो मोटे तले की हो, जो इसका बेस हो वो मोटा हो। उसमें मैंने ऐड कर दिया है ऑयल। आप इसकी जगह बटर या घी भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। बस देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है तो मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच यानी वन टीस्पून नमक। नमक को अच्छे से इसमें मिलाते हुए, इस तरह चलाते हुए दो मिनट तक पका लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और इसको पका बनाने के लिए हमें चाहिए इस तरीके के मकई के दाने। आपको ये मार्केट में बहुत ही ईज़िली मिल जाएँगे और बहुत सस्ते भी मिलेंगे। एक्टो पॉपकॉर्न का पैकेट जितने में आता है उतने में आपको ये एक किलो मिल जाएँगे। तो बस इस तरीके के मकई के दाने ले आना है और इन्हें इस तरीके से डाल के अच्छे से इस तरह चलाते हुए, ताकि सारे दानों में अच्छे से ऑयल और नमक लग जाए, इस तरीके से चलाते हुए इसको ऐसे कर देना है। और फिर उसके बाद क्या करना है, किसी भी बड़े बर्तन से आपका जब ये पॉपकॉर्न बन के रेडी हो तो ऊपर तक आने लगता है ना, तो वो इसमें दबे ना, इसलिए इसको इस तरीके के मोटे बर्तन से ढकना है। मैंने इसको इस तरह ढक दिया है और इसे आप पकने के लिए छोड़ देंगे और इसे बस जब तक इसमें आवाज़ आए तब तक इसको पकने दीजिए। ये देखिए दो मिनट में मेरे सारे पॉपकॉर्न उछल उछल के तवे पे जैसे उछलते हैं ना, वैसे ही मेरे इस पैन पे उछल उछल के रेडी हो गए हैं। ये देखिए आपके सामने मैं दिखा रही हूँ कि कैसे जंपिंग जैक वाला गेम खेल रहे हैं। <laughs> तो बस मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और हमारे पॉपकॉर्न रेडी टू ईट खाने के लिए तैयार हैं। आप भी इस तरीके से अपने घर में पॉपकॉर्न ज़रूर बनाएँ और मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अपने बच्चों को, बड़े घर वालों को, सबको इससे टेस्ट कराएँ और आपको भी ये बहुत ही यमी और tasty लगेगा। Thanks for watching, bye bye, stay healthy.